इस शरीर की तार्त्विक सनरचना ऐसी है, कि इस शरीर का 72 प्रतिशद हिस्सा पानी है, 12 प्रतिशद प्रित्वी है, 6 प्रतिशद वायू है, 4 प्रतिशद अगनी है, बाकी आकाश है. जीवन को अच्छी तरह से जीने में, पानी की सबसे महत्वपूर्ण भूमिका है, क्यूंकि इस शरीर का 72 प्रतिशद हिस्सा पानी है, और प्रित्वी का 72 प्रतिशद हिस्सा भी पानी है. तो कुम्भ या कुछ आक्षांशों या लैटिटूड्स पर नदियों के संगम का उप्योग करने के इस विज्ञान की खोज हुई. जीवन और हमारे आसपास की विभिन शक्तियां किस तरह कार्य करते हैं और हम कैसे उनका उप्योग कर सकते हैं, इसके गहन अध्यायन से य हो जुई. ये बहुत महत्वपूर्ण और खास दिन हैं. इसे मौन अमावस्या कहा जाता है. लोग समझते हैं कि ये बहुत लाबदायक समय हैं. आमतोर पे वे उस दिन से लेकर महाशिवरात्री तक मौन रहते हैं. और वे ऐसे स्थानों को चुनते हैं जहां जलाशाय मिलत नदिया मिलती हैं और एक भवर बनाती हैं ताकि सबसे ज्यादा असर हो. इसलिए वे नदियों के संगम में उस दिन डुपकी लगाना चाहते हैं. और जिस चीज़ की शुरुवात कुछ योगियों से हुई, उसे अब एक दिन में चार से पांच करोड लो करते हैं. ये धर का एक एक पैसा लगा कर कहां कहां से बस दो दिनों के लिए वहां जाते हैं. क्यूंकि किसी ने उनको बताया है कि अगर उस दिन आप डुपकी लगाएंगे, तो आपको मुक्ती मिल जाएगी. आज भी इस देश में 80 करोड लोग सक्रिय रूप से जाने अंजाने में मुक् अचा रखते हूं. पहुंच बनाने के साधन दयार किये. ये मेरी कामना और मेरा आशिरवाद है कि ये कुम्भ मेला दुनिया को इस संभावना के प्रती जागरित करने की दिशा में एक बड़ा कदम बन जाए. कि अचार से जाने के जाए.